आज हम बात करेंगे crypto की तीन महीने की पड़ताल के बारे में, यानी तीन महीने जनवरी, फरवरी, मार्च के बारे में। तीन महीने बीत चुके हैं 2024 के, और क्या ही तीन महीने बीते हैं। और ये तीन महीने लेके आए bitcoin का नया ऑल टाइम हाई। फरवरी में bitcoin अकेला बीस हज़ार डॉलर पंप हुआ और मार्च मंथ के अंदर है ना bitcoin के नए ऑल टाइम हाई लगे। तो बहुत अच्छा इंटरेस्टिंग क्वार्टर वन रहा है और क्वार्टर वन के अंदर बहुत सारे चेंजेस हुए हैं। थोड़ा आज इस पड़ताल में हम जानने की कोशिश करेंगे इस तीन महीने में जो कुछ भी हुआ है इससे हम क्या सीख सकते हैं और हमको कहाँ बेनिफिट मिल सकता है आगे आने वाले महीनों में। सबसे पहले तीन महीने बीत चुके हैं, नया ऑल टाइम हाई bitcoin का हिट हो चुका है seventy three thousand eight hundred dollar का। और वहीं अगर मैं बात करूं crypto market में नई cryptocurrencies की दस्तक बड़ी भयंकर हुई है। पिछले तीन महीने के अंदर एक डेटा ये बता रहा है कि पाँच से छः लाख नई cryptocurrencies आई हैं। आप समझ रहे हो, पाँच से छः लाख नए crypto कॉइन्स। और अगर आप कॉइन मार्केट कैप पे जाएंगे, वहां पे अगर देखेंगे तो 2.8 मिलियन यानी टोटल cryptocurrencies 28 लाख हैं crypto market में। बहुत बड़ा और बहुत ह्यूज नंबर है। 28 लाख क्रिप्टोज ऐसी हैं, उनमें आप ट्रेडिंग कर सकते हैं, उनमें आप बाय सेल कर सकते हैं। लेकिन जहां तक cryptocurrencies तो आ रही हैं, क्योंकि बुल सीजन होता है, धड़ल्ले से cryptocurrencies आती हैं, है ना। और उनमें से मोस्टली क्या होती हैं, फेक होती हैं। कुछ इवेंट ऐसा होता है, कोई न्यूज़ आती है, कोई हाइप चलती है, उस नाम पे crypto आ जाती है। दो दिन पंप होगी, उसके बाद बाय बाय। बहुत सारे रग पुल हो जाते हैं, बहुत सारे स्कैम हो जाते हैं, ऐसे क्रिप्टोज होते हैं मोस्टली। तो उनसे तो आपको दूर ही रहना है, ठीक है। लेकिन जो अच्छे प्रोजेक्ट हैं, जो वैल्यूएबल प्रोजेक्ट हैं, जिनकी कुछ यूज़ केसेस हैं, कुछ यूटिलिटीज़ हैं, वो cryptocurrencies कहाँ आते हैं? बहुत सारे एक्सचेंजेस पे आते हैं, है ना। जिनको एक्सचेंजेस लिस्ट नहीं करते ना स्टार्टिंग में, जो ज़ीरो लेके आते हैं बहुत सारी, ठीक है, कुछ जेन्युइन होते हैं, लेकिन बहुत सारे ज़ीरो वाले बेकार क्रिप्टोज हैं, उन पे आपको फोकस नहीं करना है। जब भी नए crypto में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो डबल रिसर्च करें कि ये crypto जेन्युइन है या नहीं है। लेकिन पाँच लाख छः लाख cryptocurrency पिछले तीन महीने में आए, 2024 में अब तक आए, और 2022 में भी बहुत सारी cryptocurrencies आई हैं, 28 लाख हो गई हैं, 30 लाख के करीब नंबर पहुंच रहा है। तो ऐसे में जो पहले बुल रन में हुआ था, थोड़ा पीछे वाले बुल रन से भी सीखना ज़रूरी है। पीछे वाले बुल रन में भी जब बुल रन चल रहा था या स्टार्ट हो रहा था, उससे पहले धीरे धीरे बहुत सारे कॉइन्स आ रहे थे, Binance पे आ रहे थे, Binance अपने लॉन्च पैड से ला रहा था, लॉन्च पूल से ला रहा था। मैं अगर कुछ कॉइन्स के बात करूं जिसके अंदर सैंड बॉक्स है, पॉलीगॉन मैटिक है, है ना, एक्स इन्फिनिटी, ये सारे कॉइन्स बहुत ज़बरदस्त पंप हुए थे पिछले बुल रन के अंदर। ये सारे Binance के ऊपर आए थे, लॉन्च पूल से, लॉन्च पैड से।
अब यहाँ पे जिक्र सिर्फ Binance का ही नहीं है, यहाँ इस बार भी आप देखो बहुत सारे एक्सचेंजेस पे कॉइन्स आ रहे हैं। Binance के ऊपर लॉन्च पैड पूल से, लॉन्च पैड से, धड़ल्ले से कॉइन आ रहे हैं। एक कॉइन लिस्ट होता है तो अगले कॉइन की अनाउंसमेंट कर देता है Binance। तो क्या हो रहा है, इस बार भी वही होने वाला है। जहां तक हमारा एक्सपेक्टेशन है इस बार भी वही है कि इस बार की भी जो हम लिस्ट देखेंगे, चाहे अगले साल देखें, है ना, इस साल की भी और अगले साल की भी, दोनों लिस्ट देखेंगे तो आप जो नज़र मारेंगे कि इस साल इस, किस किन कॉइन्स ने भारी भरकम पंप किया, किन कॉइन्स ने भारी भरकम रिटर्न दिया, वो कॉइन्स रहेंगे नए कॉइन्स, नए crypto कॉइन्स, जेन्युइन कॉइन्स, जो अच्छे प्रोजेक्ट हैं, जिनका इकोसिस्टम अच्छा है, है ना, जो पोटेंशियल है। क्योंकि नए कॉइन्स ये हैं कि एक फ्रेश कम्युनिटी है, फ्रेश कॉइन्स हैं और मोस्टली अंडर वन डॉलर के हैं। अभी भी बहुत सारे कॉइन्स ऐसे कॉइन हैं जो एक डॉलर से नीचे ट्रेड कर रहे हैं। बहुत सारे नए क्रिप्टोज अपनी पावर अभी तक दिखा भी चुके हैं। जो लोग समझ पा रहे हैं वो समझ गए होंगे, जो लोग नहीं समझ पा रहे अभी भी, अभी भी मौका है। जो नए cryptocurrencies में पोटेंशियल है उनको मिस मत कीजिए। नए cryptocurrencies में जहां तक हमको ये जो छो ये जो वन डॉलर से नीचे वाले कॉइन्स हैं, ये पाँच हज़ार से लेके दस हज़ार तक का पोटेंशियल रखते हैं। 5000x से लेके 10000x, कोई 20000x भी दे सकता है, या कोई अगर ज़्यादा बड़ा हो गया तो एक लाख परसेंट भी दे सकता है, क्योंकि पोटेंशियल है और वही पिक्चर हमको देखने को मिल रही है। और हमने जो पड़ताल की है पिछले बुलरन से, जो सीखा है और इस बुलरन में जो कुछ चल रहा है, जो कुछ हो रहा है, जो लिस्टिंग्स हो रही हैं, है ना, सबको मद्देनज़र रखते हुए नए कॉइन्स की लिस्ट आप देखेंगे इस साल के एंड में भी कि 2023 2024 में ये कॉइन्स पंप हुए, उनमें आपको नए कॉइन्स दिखेंगे, और 2025 में भी पीक रहेगी तो उसके एंड में भी हम देखेंगे जो मोस्टली जो लिस्ट रहेगी वो नए कॉइन्स की रहेगी। अब मैं ये भी नहीं कहूँगा कि ओल्ड cryptocurrencies पंप नहीं होंगे, होंगे, वो भी पंप होंगे, लेकिन जो एक्सपेक्टेशन है वो नए cryptocurrency से आप ज़्यादा ले सकते हो और अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं वो नए cryptocurrencies ज़्यादा दे रहे हैं वर्सेस ओल्ड cryptocurrencies. तो इसके ऊपर आपके क्या व्यूज़ हैं आप बताइएगा कमेंट करके, ठीक है। बाकी अपडेट नेक्स्ट वीडियो में। किसी भी crypto में इन्वेस्ट कर रहे हो तो रिसर्च कर लेना, वो बहुत ज़रूरी है। बिना रिसर्च के कोई भी crypto परचेज मत कीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।